हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय और आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कुछ मेथड्स की जो पांडा में ज़्यादातर यूज़ किए जाते हैं और हम बात करेंगे इंडेक्सिंग की और स्लाइसिंग की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कुछ मेथड्स की जो इंपॉर्टेंट मेथड्स होते हैं जो हम यूज़ करते हैं पांडा में, उनको मैं आपको बताऊँगा। उसके बाद नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे इंडेक्सिंग की और स्लाइसिंग की। सबसे पहले मैं यहाँ पर इंपोर्ट कर लेता हूँ पांडा को, Pandas एस पी डी। यहाँ पर एक वेरिएबल ले लूँगा पी डी डॉट सीरीज, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर कुछ वैल्यू देता हूँ eight comma three comma four comma five comma six, ठीक है। और फिर इसको इंडेक्स दे देंगे, तो यहाँ पर कॉमा लगाएंगे, यहाँ लिखेंगे इंडेक्स और इंडेक्स वैल्यू दे देंगे यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर हमने एक वेरिएबल बना लिया। अब मैं इस वेरिएबल को अगर प्रिंट करवाऊँ तो यहाँ पर मुझे ए की वैल्यू एट, बी की वैल्यू थ्री, फोर, सी की वैल्यू फोर, फाइव और सिक्स मिल रही है। और यहाँ पर देखिए हमने सीरीज वाइज बिल्कुल लिखा हुआ है, तो हमें यहाँ थोड़ा सा चेंज करते हैं। यहाँ पर हम लोग बी, यहाँ लिखते हैं डी, यहाँ लिखते हैं ए, यहाँ लिखते हैं सी और यहाँ लिखते हैं एफ, ठीक है। और अब इसे हम प्रिंट करवाते हैं तो यहाँ पर B D A C F लिखा हुआ आ रहा है। मैं इसलिए इसलिए लिख रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर मुझे इसको शॉर्ट करवाना है और किस उसमें सॉर्ट कराना है, इंडेक्स के बेसिस पे और वैल्यू के बेसिस पे, तो दोनों तरीके से करते हैं। तो सबसे पहले एक न्यू वेरिएबल ले लेता हूँ मैं, is equal to यहाँ पर लिखूँगा variable dot sort underscore index, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए न्यू अंडरस्कोर वेरिएबल लिखवाया मैंने, तो यहाँ पर सॉर्टिंग हो गई A B C D F, index के बेसिस पे हमारी सॉर्टिंग हुई है। और ए की वैल्यू फोर, जैसे यहाँ ए की वैल्यू फोर थी वहाँ ए की वैल्यू फोर है, बी की वैल्यू एट, सी की वैल्यू है फाइव, डी की वैल्यू ई और एफ की वैल्यू सिक्स यहाँ पर मुझे मिल रही है। उसी तरह से अगर मैं वैल्यू के बेसिस पे सॉर्टिंग कराना चाहूँ तो वो भी मैं करा सकता हूँ। तो यहाँ पर लेते हैं न्यू अंडरस्कोर वेरिएबल टू देता हूँ मैं इसको, और यहाँ पर वेरिएबल डॉट सॉर्ट और किसके बेसिस पे करना है, वैल्यूज़ के बेसिस पे करना है, तो लिखूँगा वैल्यूज़ और यहाँ पर न्यू वेरिएबल टू को प्रिंट करवाऊंगा। अगर शिफ्ट और एंटर दबा रहा हूँ मैं तो यहाँ पर देखिए वैल्यू के बेसिस पे स्टार्ट हुआ है इंक्रीजिंग ऑर्डर में थ्री फोर फाइव सिक्स और एट, ठीक है। अगर मुझे ये चेक कराना है कि वेरिएबल में हमारी कुछ स्पेसिफिक वैल्यू है या नहीं तो वो भी करा सकता हूँ मैं, वेरिएबल डॉट इज इन और यहाँ पर दो वैल्यू दूंगा मैं सिक्स कॉमा वन, इसको रन किया मैंने तो यहाँ पर देखिए सिक्स कॉमा वन है या नहीं, तो यहाँ पर देखिए फॉल्स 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 और यहाँ पर वैल्यू आ रही है ट्रू, क्योंकि यहाँ पर हमारी सिक्स की वैल्यू थी तो इसने यहाँ पर एफ में ट्रू वैल्यू दे दी क्योंकि एफ में हमारी सिक्स की वैल्यू थी, ठीक है। अगर मुझे वेरिएबल की वैल्यूज़ चाहिए तो मैं लिखूंगा यहाँ पर वेरिएबल डॉट वैल्यूज़ और यहाँ जो मुझे वैल्यूज मिलेंगी वो एरे की फॉर्म में मिलेंगे। यहाँ एरे देखिए eight three four five six मिल रहा है और यहाँ पर मैं ऑपरेशन भी करा सकता हूँ, जैसे फॉर का लूप अगर मुझे लगाना है और मैं यहाँ पर लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन का यूज़ कर रहा हूँ ठीक है, लिस्ट Comprehension के बारे में अगर आपको नहीं पता है तो आप आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। लिस्ट Comprehension क्या है, Python का एक कॉन्सेप्ट है जिसमें हम फॉर लूप को काफ़ी इजीली लिख लेते हैं। और लिस्ट Comprehension के लिए मैं लगाऊंगा स्क्वायर ब्रेसेस और यहाँ लिखूंगा I for I in variable dot values. ठीक है, इसको रन करूँगा तो मुझे खाली वैल्यू वैल्यू दे देगा सारी eight three four five six. और अगर मुझे इंडेक्स की वैल्यू चाहिए तो वो भी मैं ले सकता हूँ। अगर उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ लिखना पड़ेगा वेरिएबल डॉट इंडेक्स। ठीक है, तो यहाँ पर मुझे इंडेक्स की वैल्यू मिल जाएगी। और यहाँ पर भी मैं क्या कर सकता हूँ, फिर से लिस्ट Comprehension का यूज़ कर सकता हूँ फॉर लूप लगा के। और यहाँ वैल्यूज़ की जगह मुझे क्या करना पड़ेगा, इंडेक्स करना पड़ेगा। तो यहाँ लिखूँगा इंडेक्स। ठीक है, तो इंडेक्स की वैल्यू मुझे यहाँ पर मिल गई। यहाँ अगर मैं लिखता हूँ वेरिएबल डॉट आइटम्स, तो यहाँ पर देखिए ये मुझे दिखा रहा है बाउंड मेथड बी एट से हुआ है, डी ई से, ए फोर से, सी एफ से और एफ सिक्स से। ठीक है, ये हमारे मेथड से कुछ। अगर मुझे इनको एक साथ चाहिए तो मैं क्या क्या किसका यूज़ करूँगा, यहाँ पर वेरिएबल डॉट आइटम्स और पेरेंथेसिस लगाऊंगा तो यहाँ पर मुझे एक जिप मिलेगा जिसको जिप को मैं किसी के अंदर ही पास कर सकता हूँ। जैसे अगर मुझे लिस्ट के अंदर पास करना है तो लिस्ट के अंदर पास करने के लिए मैं यहाँ लिखूंगा वेरिएबल डॉट आइटम्स। ठीक है, तो यहाँ से हमारी एक लिस्ट क्रिएट होके आ जाएगी। ठीक है, लिस्ट क्रिएट होके आ गई। अब मैं इसकी इंडेक्स की वैल्यू को और इंडेक्स और वैल्यू को सेपरेट कर सकता हूँ फॉर लूप की मदद से। ठीक है, तो यहाँ पर आते हैं, एक फॉर लूप लगाते हैं। सबसे पहले लिखते हैं फॉर इंडेक्स कॉमा अगर value in variable items dot items. ठीक है, क्योंकि यहाँ पर देखिए वेरिएबल डॉट आइटम्स में क्या है, किस तरह से भेज रहा है हमें, हमें जिप की फॉर्म में मिल रहा है। और जिप की फॉर्म में जब मिल रहा है तो इस तरह से उसे लिस्ट में जब हम पास कर रहे हैं तो बी के साथ ए, डी के साथ ई इस तरह से मिल रहा है। तो यहाँ पर देखिए इंडेक्स की वैल्यू में इंडेक्स की आ जाएगी और वैल्यू में वैल्यू आ जाएगी। और इससे आप फिर अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट के टास्क जो परफॉर्म करवाना चाहते हैं वो करा सकते हैं। जैसे कि मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर प्रिंट करवा लेता हूँ और इनके बीच में ऐड कराता हूँ एक डैश। ठीक है, तो सबसे पहले लिखूँगा print index comma single quotations double quotations और यहाँ पर मैंने डैश लगाया और फिर मैंने दी यहाँ पर वैल्यू। ठीक है, तो ये दोनों चीज़ प्रिंट होके आ जाएंगी। शिफ्ट एंटर दबाया तो यहाँ पर देखिए B dash eight, D dash E, A dash four और सी डैश एफ और एफ डैश सिक्स यहाँ पर मुझे मिल रहा है। और यहाँ पर देखिए जो हमारा वेरिएबल है, अगर मैं इसमें स्लाइसिंग अप्लाई करता हूँ तो इस तरह से करूँगा, यहाँ लिखूँगा वेरिएबल और यहाँ लिखता हूँ मैं कि इंडेक्स वन से इंडेक्स फाइव तक की मुझे वैल्यू चाहिए तो लिखूँगा वन डॉट फाइव। ठीक है, होप करूँगा हमारी फाइव वैल्यूज़ हैं वेरिएबल में, यहाँ हमारी हाँ फाइव वैल्यूज़ हैं। ठीक है, तो यहाँ पर फाइव नहीं फोर करते हैं। ठीक है, क्योंकि ज़ीरो भी तो काउंट होगा। इसको चलाया मैंने तो यहाँ पर डी थ्री ए फोर और सी फाइव लिखा हुआ है, लेकिन तीन ही वैल्यू लिखी हुई आई। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि यहाँ पर यह है जो वन है ये इंडेक्स वन को दिखा रहा है। अगर हम यहाँ पर देखें जब हमने वेरिएबल को क्रिएट किया था तो इंडेक्स वन क्या है, डी है, ठीक है। फिर इंडेक्स टू हमारा ए फोर है, इंडेक्स थ्री हमारा सी फाइव है। और यहाँ पर हमने क्या कर रखा है, वन से लेकर फोर तक दे रखा है। तो जब भी आप वैल्यू देते हैं इंडेक्स की वैल्यू के हिसाब से, तो जो फोर होता है वो एक्सक्लूड होता है, उसको काउंट नहीं किया जाता है। उससे पहले इंडेक्स वन की वैल्यू आएगी, इंडेक्स टू की वैल्यू आएगी, इंडेक्स थ्री की वैल्यू आएगी, फोर की वैल्यू इंक्लूड नहीं होगी यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद तीसरा पैरामीटर यहाँ पर क्या है, तीसरा पैरामीटर यहाँ पर स्टेप का होता है कि जंप कितने करवाने हैं, ठीक है, बीच में। तो देखिए अगर मैं यहाँ पर ज़ीरो से लेकर फोर तक की वैल्यू को प्रिंट के साथ एक स्टेप को दबाता हूँ, बीच में टू करता हूँ, तो देखिए ज़ीरो से एक छोड़ के फिर दूसरे में आएगा, ठीक है, उसके हिसाब से वैल्यू आएंगे। इसको रन किया मैंने तो पहले आई बी की वैल्यू, ठीक है। तो सबसे पहले क्या चला, यहाँ अगर हम देखें सबसे पहले बी चला ज़ीरो पे, फिर एक गैप हुआ, फिर हमारे जो आउटपुट आया वो ए का आया, ठीक है, फिर ए आया, ठीक है, एक गैप आया, फिर से एक गैप आया, फिर एफ की वैल्यू, एफ की वैल्यू प्रिंट नहीं होगी। क्यों नहीं होगी एफ की वैल्यू प्रिंट? क्योंकि यहाँ पर हमने ये फोर तक लिखा हुआ है, तो फोर इंक्लूड नहीं होगा कि वन से जीरो से लेकर थ्री तक की वैल्यू को ये इंक्लूड करेगा। और देखिए यहाँ पर अगर आप इंडेक्स जो ए और बी है उसके हिसाब से वैल्यू प्रिंट कराना चाहते हैं तो वो भी आप करा सकते हैं। जैसे अगर मैं लिखूँ यहाँ पर वेरिएबल और स्क्वायर बेसिस, और स्क्वायर बेसिस के अंदर मुझे एक और स्क्वायर बेसिस देने पड़ेंगे, फिर मैं दूंगा डबल कोटेशंस और यहाँ पर दूंगा बी कॉमा डबल कोटेशंस और यहाँ पर दूंगा ए। तो यहाँ पर देखिए बी और ए दोनों इंक्लूड होंगे। इन केसेस में दोनों ही दोनों आपके इंक्लूड होते हैं जितने हमने देने होते हैं। जैसे बी ए सी भी अगर मैं यहाँ पर दूंगा तो सी भी हमारा इंक्लूड हो जाएगा सी, ठीक है। ये तीनों चीज़ आउटपुट में आपको मिल जाएंगी, ठीक है, बी ए और सी। तो आज की वीडियो में इतना ही। Thank you for watching, good bye, take care.
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम तीनों जगह फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हमारी प्लेलिस्ट को जरूर चेक कीजिए फ्रेंड्स, क्योंकि वहाँ पर हमने डिफरेंट डिफरेंट फ्रेमवर्क्स और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पर वीडियो बना रखी है, जिसे देख के आप अपनी नॉलेज को बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर सकते हैं। Thank you watching, good bye, take care.